कि विडियो देखने से पहले डिस्क्लेमर को अवस्ट से पढ़ लें कि सब्सक्राइब करिए हमारी प्रीमियम सर्विस सौर्टर मेडियम टर्म लॉंग टेकनिकल पेक पोर्फोलियो मेनेजमेंट सर्विस अब हमें मेल करें वाट्सप करें डिस्क्रिप्शन में जाएं अब हमारी चैनल को सब्सक्राइब करें जैसे स्टॉक मार्केट की लिटेस्ट अपडेट एंड न्यूज आपको मिल सके हम आज हम आपको एडलवाइसिस फानेंसिल सर्विसेस के बारे में बताने वाले हैं इस कंपनी के टैग लाइन है एडियाज क्रिएट वैल्यू प्र मारे में कपने प्राइस हं प्राइस पर खैदें किस पर में बेंज करना पर एकम सारे प्रश्ण गुतर हम आपको इस वीडियो capital यह तमस्सांत्र Credit created creating wealth Retail credit और corporate credit देती है कंपानी assets management का का काम करती है asset resolution का करती है wealth management पाम करती है advisory wealth management का का हम करती है insurance life insurance is general insurance का काम करती है guaranteed return भी देती है यह कंपानी नॉलेज इंसाइट्स में जाकर आप चेक कर सकते हैं इस कंपनी के बारे में कई आवार्ड्स मिल चुके हैं इस कंपनी को जैसे बेस्ट NBFC in SME Finance of the Year, बेस्ट प्राइवेट बैंक इंडिया डोमेस्टिक, यूटिलिटी M&A Deal of the Year, ऐसे बहतरी नवार्ड्स नवार्ड तो चलिए इस बहतरी कंपनी में कैसे निवेस करें यह भी हम आपको बताने जा रहे हैं ग्रो की वेबसाइट में जाएं एडल वाइसेस फाइनेसल सर्विस का स्टॉक सर्च किजिए, कैपिल मार्केट का स्टॉक है, 55.80 करेंट मार्केट प्राइस है, वन वीक में इसने 7.64 परसेंट का नेगेटिव डिशन दिया है, जबकि एक दिन में टॉक में, वन मन्त में 19.54 परसेंट गिर चुका ही यह स् में 20.46 परसेंट की गिरावट है, थ्री यहर्स में 59.83 परसेंट गिर चुका है, और 5 यहर्स में 60 परसेंट का स्टॉक करना चाहिए या नहीं, किस प्राइस पर वेस्ट करें, कब प्राफिट बुक करें, यह टेकनिकल चार्ट के माद्धिम से आप जान सकते हैं, इस स्टॉक में भारी गिरावट हो चुकी है, इस स्टॉक अपने ओर सोल्ड जोन में जा चुका है, और रिकवर होने के तैयारी में है, तो इस स्टॉक में पोजिशन बनाईए और आपको टार्गेट मिल सकते हैं, तब आप प्राफिट बुक कर सकते हैं इसमें, पर्फॉर्म हो चुकी है, 50% की गिरावट हो चुकी है अपने 52 एक हाई से, जो कि आपके लिए एक बाइंग अपर्चुनटी है, फॉन्डमेंटल्स देख लीजिए, मार्केट कैप 4,900 क्रोर की, एक मेट कैप कंपनी है, पी रिश्यो 18.37 का है, पी रिश्यो 0.74 का है, इंडस्ट्री पी 20.62 का है, रिटेर्न आउन इक्यूटी 4.18% की है, एपी एस 8.59 का है, डिश्यो 1.01% की है, बुक वैलू 74.11 की है, अपने बुक वैलू से कम प्राइस पर ही स्टॉक आपको मिल रहा है, जो कि आपके लिए बहुत अच्छी वैल्यू नेस्टिंग हो सकती है, फानेंसियल दे में तेज़ी दिख रही है, येरली नेट वर्थ में वोलडिलिटी दिख रही है, लेकिन लास्ट येर से इसमें अच्छी तेज़ी दिख रही है, प्रॉफिट जो है, जो निगेटिव थे, वो पॉस्टिव हो चुके हैं, और रेवन्यू में गिरावट देखी जा रही है लगातार, पैरेंट ऑर्गनाज़ेशन एडल वैसिस फाइनशल सर्फिसे लिम्टेट के नाम से मैनेजिंग डिरेक्टर मिस्टर रास्ते साह है, फांडर है, इसके ये पास 32.4% की होल्डिंग, और इन इस्टूशन की पास 32.24% की होल्डिंग है, इसके दूसरे स्टॉक्स है HDFC Asset Management Company निपान इंडिया Asset Management अधित विल्ला Sun Life Asset Management Company इस कंपनी में क्या हो रहा है क्या इवेंट्स चल रही है क्या न्यूज है ये भी हम आपको बताएंगे तो देखिए बोर्ड मिटिंग 31st January 22 को हो चुकी है इसके डिविदेंट हिस्ट्री भी हम आपको बताना चाहेंगे दो बार इन्हों दिविदेंट भी आया है 55 पैसे और 90 पैसे के न्यूज बताएंगे हम आपको वालूम इस्पूट्स एट अडल आइसस फैनेशल सर्विस्स लिम्टेड काउंटर वाट नेक्स फार सोर वाइंड हाइड्रो एनरजी इन इंडिया एक्सपोर्ट्स डिकोड तो वालूम में अच्छे तेज़ी देखी जा रही है और इसी समझाए यह रेजर पे लिंक पर क्लिक करके सर्विस को तुरंत अक्टिवेट कर लेजिए इससे आपको कौन से स्टॉक में खरिदारी करने से आपको अच्छा मुनाफ़ा हो सकता है कब प्रॉफिट बुक करें टार्गेट क्या है सारे जानकार यह आपको वाट्स आप और मैं थूद्यू तिल देन बभाए